एक स्काटिश वैज्यानिक खोज करता है जीनियर और प्रवर्थ तक थी जो पहले वास्तविक चलेफोन की अविश्कार के लिए जाने जाते है एलेगनजडर बेल का जन्म 3 मार्च 1847 को स्कॉटलेंड के एजिनबर्ग में हुआ था उनका पारिवरिक घर 16 साउथ शेरलोड स्ट्रीट में था और वहाँ एलेगजडर के जन्म को लेकर कई तरह के शिलालेख भी मौजूद है उनके पिता प्रफेसर एलेगजडर मेल विले बेल स्वर बैज्यानिक और उनकी माता इलेजागरिस थी उनका जन्मलेगजंडर बेल के नाम से हुआ था और 10 साल की उम्र में अपने पिता से अपने दो भायों के मद्ध स्वर यूद अपना भी मद्ध स्वर बैजन का निवितन किया था उनके ग्यारवी जन्म दिन पर उनके पिता ने उनका मध्य नाम ग्रहिम रहने की उन्हें अनुमती भी दी थी इसका सुच्छा उनके पिता के एक आनेजेन पारिवारिक दोस्त ने उनके पिता को ही दिया था उनके परिवार और सह कर्मियों के अनुसार बेल बच्पन से ही बहुत होशियार थे बेल के पिता, दादा और भाई वसुत का और भाषनों से संबंधित काम से जुड़े हुए थे और उनकी मा और पत्मी दोनों ही बाहर थे खेल लगातार भाषन और बात काने वाले उपकरणों की अविशकार में लगे रहते थे और ऐसा करने से ही उनके दिमाग को चालना मिलती भी गई और इसी वज़ा से 1876 में टेलेफोन की खोज करने वाले बेल को यूनाइटेट स्टेट के पहले पेट्रिंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था बेल ने टेलेफोन का अविशकार कर बिज्ञान की दुनिया का सबसे बहतरीन और सबसे प्रसिद्ध विशकार भी कर दिया था टेलफोन की खोज करने के बाद बेल ने अपने जीवन में और बहुत से अविश्कार भी किये है जिन में मुख्य रूप से टेले कम्यूनिकेशन हीडो, फोल और एरिनाटिक्स शामिल है नाशनल जियोग्राफिक सोसाइटी में 1898 से 1903 तक उन्होंने वहा रहते हुए सिवा की थी और सोसाइटी के दूसरी प्रेसेडेंट के पद पर कारिरत रहे युवा बारक के रूप में बेल अपने भाईयों की ही तरह थे, उन्होंने अपनी प्रारभीक शिक्षा घर पर ही अपने पिता से ही ग्रहन की थी अलपायों में ही उन्हें स्कार्टलैंट के इजिन बर्गु की रॉयल हाई स्कूल में डाला गया था और 15 साल की उम्र में उन्होंने वह स्कूल छोड़ दी थी उस समय उन्होंने पढ़ाई के केवल चार प्रकार ही पुरे किये थे, उन्हें विज्ञान में बहुत रुच थी, विशेशत, जी विज्ञान में, जबकि दुसरे विश्यों में विज्यादा ध्यान नहीं देते थे स्कूल छोड़ने के बाद बेल अपने दादा जी एलेक्जिंडर बेल के साथ रहने के लिए लंदन चले गे थे जब बेल अपने दादा के साथ रह रहे थे तभी उनकी अंदर पढ़ने के प्रती अपना प्यार जागरित हुए और तभी से वे एक घंटों तक पढ़धाई करती थे युवा बेल ने बाद में अपनी पढ़धाई में काफी ध्यान दिया था उन्होंने अपनी युवाध चात्र द्रड विश्वास के साथ बोलने के लिए काफी कोशिशे भी की थी और उन्होंने जाना की उनके सभी सहमित्र उन्हें एक शिक्षक की तरह देखना चाहते हैं 16 साल की उम्र में ही बेल वेस्टन हाउस अकैडमी मोरेस काट्र लैंड के वस्रिल चकला और संगीत के शिक्षक भी बने इसके साथ साथ वे लाटिन और ग्री के विद्यार्थी भी थे इसके बाद बेल ने एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी भी जाना शुरू किया और वही अपने भाई मेल विल्ले के साथ रहने लगे थे 1868 में अपने परिवार के साथ कनारा शिफ्ट होने से पहले बेल ने अपनी मेट्रिक की पढ़ाई पूरी कर ली थी और फिर उन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी में इड्मिशन भी ले लिया था एक बच्चे के रूप में बेल ने इस दुनिया की प्राकृतिक जिग्यासा को प्रदर्शित किया था और अलपायो में ही वानस्पतिक नमूनों को एक कट्टा का उन पर प्रेयोग करते रहते थे उनका सबसी अच्छा दोस्त बेन हर्डमें था जो उनका पड़ोसी भी था और उनके परिवार की एक फ्लोर मेल भी थी बेल हमीशा अपने दोस्त से पूछा करते थे कि मेल में किन किन जीजों की जरूरत पद्धी है तब उनका दोस्त कहता था कि कामगारों की सहायता से गेहूं का भूसा बनाया जाता है और उसे पिसा जाता है 12 साल की उम्र में बेलने घर पर ही घुमने वाले दो क्लोर पहियों को जोट कर एक ऐसी मशीन बनायी जिससे गेहूं को आसानी से पिसा जा सकता था उनकी इस मशीन का उप्योग कई सालों तक होता रहा बदले में बेन के पिता जान हर्डमै ने दोनों बच्चों की खोज करने के लिए एक वर कर्शाब भी उपलब्द करवाई थी मई 1874 में टेलेफोन का आविशकार किया बाद में उन्होंने फोनों आटोग्राम पर प्रयोग करना शुरू कर किया एक ऐसी मशीन जो स्वर की लहरों को रुप रेखा दी सके इसी साल की गर्मियों में उन्होंने टेलेफोन बनाने की योजना भी बनाई इसके बाद उन्होंने अपने असिस्ट एटे थामस वाट्सन को भी काम पर रख लिया था दो जून 1855 को बेल ने टेलेफोन पर चल रहे अपने काम को सिद्व किया इसके बाद वाट्सन ने बेल के फोन वाट्रग्राप में लगी धातों की एक नलिका को खिचा अचानक हुई इस घटना से ये भी पता चला कि चलेफोन से हमद्वनी को भी स्थानांतरिक कर सकते है साथ मार्ज 1876 को बेल में अपने विचारों का पेट्रिंट हासिल किया बेल को योनाइड़ स्थेट पे ट्रिंट ओफिस पे ट्रिंट नमबर एक लाख 74465 मिला इससे उनकी विचारों को भी कापी नहीं कर सकता था और वे आसानी से टेलेग्राफी तरंगों से मशीन से आवाज को स्थानांतरित कर सकते थे इसके बाद बेल को दूर की किसी ब्रंत फोट गाव से एक दिवने संदेश भी मिला ये संदेश तक्रिल बंचार मिल दूर से आया था इस घटना के बाद बेल ने अपनी योजनाओ को लोगों के सामने बोलना शुरू किया और अपनी खुजों को सार्वजानिक रूप से जाहिर भी किया 11 जुलाई 1877 को बेल ने पहली चले फोन कमपनी की स्थापना की बेल के चले फोन कमपनी की स्थापना हुई इसी साल बेल ने कैम्बरिज की मबेल हब बाट से शादी की लेकिन अभी भी उनकी कमाई का जरिया पर धाना ही था क्योंकि उस समय चलेफोन उनके लिए ज्यादा लाब दाए नहीं था 1881 को बेल ने दुसरे कई अविश्कार भी किये बेल ने फोनोग्राफ है, मेटल डिटेक्टर, मेटल जार्केट की भी खोज की और साथ ही आडियोमीटर की भी खोज की ताकि लोगों को सुनने में परिशानी ना हो इसके बाद उनके नाम पर 18 प्रेटिंट दर्च किये गए उनके अविश्कारों को देखते वे उन्हें बहुत से सम्मानों और पुरुसकारों से नवाजा भी गया था और आज भी उन्हें कई पुरुसकार दिये जाते है 1897 में बेल प्रसिद हुए और बहुत सी संस्थाओं में भी उन्हें शामिल किया गया 25 जनवरी 1915 को बेल ने पहला ट्रास अट्लांटिक फोन काल लगाया पहली वार बेल ने उप महादवीब के बाहर से भी वाटसन को काल लगाया इस काल के 38 साल पहले बेल और वाटसन ने फोन पर बात की थी लेकिन ये काल उस फोन से काफी बेहत्तर था और आवाज भी साफ थी दो अगस्तु 1922 को 75 साल की उम्र में अपनी व्यत्तिकत जगे बेन अग नोवा स्काटिया में डाइबिटीज की वज़े से उनकी मृत्य हुई थी बेल रानिमिया से भी ग्रसित थे आखरी बार उन्होंने राद को दो बजे अपनी मृउंटन ने स्टेट के दर्शन किये थे लंबी बीमारे के बाद उनकी पत्नी मबेल ने उनके कनों में गुनगुनाते हुए कहा था मुझे छोड़कर मत जाओ जवाब में बेल ने नहीं कहा और कुछ ही समय बाद उनकी मृत्यू भी हो गई थी बेल की अतिम यात्रा को सम्मान देते वे उत्तरी अमेरिक आउप महादवीब के सभी फोन को उनके सम्मान में सायलेटे पर रखा गया था वे एक ऐसे अविशकारक थे जिनहीने अपने अविशकार से लाखो मिल दूर रह रहे इंसान को भी जोड़ा था